नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। अगर अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटे दबाएं और कमेंट करना न भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज जो है बजाज कंपनी का एक सीलिंग फैन है जो कि मैं इसको अनबॉक्सिंग करके और फिटिंग करके सेलिंग में दिखाते हैं। देखिए ये मेरा रॉड है और इसके बाद जो है ये मेरा कैप है फ़ैन का और ये नट बोल्ट है और इसके नीचे ये मेरा स्टार्टर है। तो दोस्तों इसमें वारंटी कार्ड भी है। तो ये वारंटी कार्ड है जो कि दो साल का कंपनी वारंटी देती है। तो चलिए हम इसको थोड़ा साइड में रख देते हैं। साइड में रखने के बाद जो है इस स्टार्टर को प्लास्टिक से हम जो है बाहर निकालेंगे। तो लीजिए प्लास्टिक में फाड़ लिया और फाड़ने के बाद मैं फ़ैन का स्टार्टर जो है बाहर निकाल लेता हूँ और इसी थर्मोकोल के ऊपर जो है रख करके हम फिटिंग करेंगे, क्योंकि ऐसा फिटिंग करेंगे तो जो है स्क्रैच न्यू फैन में लग जाएगा। देखिए दोस्तों, फिटिंग करने से पहले थोड़ा फैन को रनिंग करा के चेक कर लें। तो देखिए ये दो कैप हैं, दोनों कैप जो है इस रॉड में हम इंस्टॉल करेंगे, जो कि एक कैप पे बजाज लिखा है वो उसको जो है सेलिंग के ऊपर वाले भाग में रख देंगे, जैसे जिस तरफ सेलिंग रहेगा, और ये जो सादा है ये फैन के स्टार्टर की तरफ रहेगा। देखिए इसी तरह ये रहेगा। चलिए दोस्तों, एक कैप तो मैं डाल लिया। इसके बाद जो है हम एक वायर का टुकड़ा डालते हैं जो कि सेलिंग के कनेक्शन से और इस पंखे के स्टार्टर के कनेक्शन से ये संपर्क में रहेगा। तो चलिए हम इसमें डाल देते हैं ऊपर से वायर। ऊपर से वायर डालने के बाद जो छिला हुआ है उस रॉड में एक फटा हुआ भाग है, उसी में से डाल के मैं इसको बाहर निकालते। देखिए दोस्तों, मैं बाहर निकाल लिया। बाहर निकालने के बाद दोनों वायर को हम अलग अलग कर लेते हैं और ये मेरा वायर बड़ा है, इसको भी काट के थोड़ा छोटा कर लेते हैं। लीजिए मैं काट दिया। काटने के बाद साइड में रख देता हूँ। और इसके बाद जो है इस फैन का में जो है छः स्क्रू लगा है, जो कि इसमें जो है अपना इसका ब्लेड जो है हम फिटिंग करेंगे। चलिए पहले हम जो है खोल लेते हैं। खोलने के बाद जो है इस दोनों स्क्रू को उस ब्लेड के ऊपर जो है डाल करके हम जो है इस फैन में ये वाशर को भी लगा देते हैं। इस फैन में प्रॉपर ढंग से हम जो है इसको फिटिंग कर लेते हैं। दोस्तों जब भी फिटिंग करें तो प्रॉपर ढंग से जो है स्क्रू को जो है फिटिंग करें, ढीला नहीं रहना चाहिए, अच्छा तरीका से इसको फिटिंग हो जाना चाहिए। इसी तरह दोस्तों हम तीनों ब्लेड को लगा लिया। लगाने के बाद जो है हम और कनेक्शन करते हैं। लीजिए मैं पलट लिया, थोड़ा हाइट हो गया। अब जो है ये दो वायर जो है, ये जो कैपेसिटर लगा है इसमें दो टर्मिनल है खाली, जो कि इसी दोनों टर्मिनल पे जो है ऊपर नीचे हम जो है वायर को जो है कनेक्शन कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, हम लीजिए थोड़ा साइड में घुमा लेता हूँ। तो लीजिए मैं इसको जो है फिटिंग कर दिया। इसमें दोनों वायर को जो हम कनेक्शन कर लेते हैं इधर से। तो लीजिए मैं इसको जो है कनेक्शन कर लेता हूँ। कनेक्शन करने के बाद जो है हम पंखे के राड को उसमें हम फिटिंग करेंगे। तो लीजिए ये भी हम कनेक्शन कर दें दूसरा वायर के दूसरा टर्मिनल पे। तो न्यूट्रल फेस का दोनों टर्मिनल पे जो दोस्तों कनेक्शन हो चुका है। कनेक्शन करने के बाद जो है हम इसमें नीचे नट बोल्ट दिया, ये चिरा पिन है दोस्तों, इसको हम निकाल लिए। निकालने के बाद जो है हम इस बोल्ट को नीचे जो है घुसा करके उसी तरह वार्सल लगा देंगे। वार्सल लगाने के बाद नट बोल्ट लगा करके इसको अच्छा तरीके से हम फिटिंग कर देंगे। दोस्तों एक्चुअली एक और इसमें जो है स्क्रू दे दी ये कंपनी, क्योंकि अगर नीचे नट बोल्ट कभी खुल के गिर गया तो ये स्क्रू जो है पे चलता रहेगा फ़ैन। तो लीजिए उस स्क्रू को हम पहले लगा देते हैं। लगाने के बाद दो हम पकड़ लेंगे या पिलास बोलते भी हैं, उस दोनों पकड़ की मदद से अच्छा तरीके से हम इस बोल्ट को जो है फिटिंग कर देंगे। फिटिंग करने के बाद जो है हम इसको चिरा पिन उसमें डालेंगे। चलिए हम अच्छा तरीके से टाइट कर ले। ये चिरा पिन है मेरा, चिरा पिन उसी में हम डाल देंगे, क्योंकि नट बोल्ट कभी ढीला भी हो गया तो चिरा पिन से बाहर निकलेगा नहीं। और चलिए हम इसका नीचे से थोड़ा वायर ऊपर करते हैं और कैप को थोड़ा नीचे कर लेते हैं, ऊपर वाले भी कैप को नीचे कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, कैप मैं नीचे कर लिया। इसका जो है ये फास्टनर है, जो कि सीलिंग फैन में जो वायरिंग किए रहते हैं इलेक्ट्रीशियन लोग, उसी जो है फैन बक्से में इसको फंसा कर हम जो है फिटिंग कर लेंगे। चलिए हम खोल लिए और इसके बाद जो है हम घोड़े के ऊपर चढ़ते हैं। चढ़ने के बाद सेलिंग में हम जो है फैन लगा देते हैं। देखिए दोस्तों, मैं उस फास्टनर को पहले डाल लिया था। डालने के बाद जो है इस बोल्ट को डाल करके हम अच्छा तरीके से इसको फिटिंग कर देंगे। और इसी सेलिंग में दो वायर जो है इलेक्ट्रीशियन लोग वायरिंग किया है, उसी दोनों वायर को जो है इस फैन के दोनों वायर में जो है न्यूट्रल फेस में हम कनेक्शन कर देंगे। चलिए दोस्तों, मेरा फैन ये झूल चुका है सेलिंग में। झूलने के बाद जो है हम अच्छा तरीके से इसको जो है नट बोल्ट का जो है फिटिंग कर लेंगे। और फिटिंग करने के बाद उसमें एक छोटी चीरा पिन है जो कि उसी बोल्ट में जो है उसको फंसा के अच्छे तरीके से उसका मुंह को जो है फैला देंगे। चलिए हम जो है फिटिंग कर रहे हैं। थोड़ा फिटिंग करने में समय लगता है। तो दोस्तों लीजिए मैं फिटिंग किया। इस फैन के दोस्तों लुक बहुत अच्छा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है और सेलिंग भी वाइट कलर है, फैन भी वाइट कलर है, इसलिए अच्छा लग भी रहा है।
जब भी दोस्तों फिटिंग करें तो अच्छा तरीके से फिटिंग करें, क्योंकि फ़ैन लगाना जो है बहुत दिक्कत देता है। छोटा रहता है ना फ़ैन बक्सा, उसमें हाथ में डालने में ही प्रॉब्लम होता है, इसलिए फिटिंग करें, चीरा पिन अच्छा तरीके से लगाएं, क्योंकि फ़ैन चलता है, बहुत रिक्सी होता है। अच्छा तरीके से फिटिंग किया रहेंगे तो जो है कभी गिरेगा नहीं। तो देखिए दोस्तों, हम जो है इसको फिटिंग कर दे। अब जो है ये दोनों वायर का हम कनेक्शन करके वायर टेप से अच्छा तरीके से हम टेपिंग कर देंगे। टेपिंग करने के बाद जो है हम इस फ़ैन को चालू करके देखेंगे कैसा चल रहा है। तो दोस्तों लीजिए, हम जो है दोनों वायर को टेप मार दिए। टेप मारने के बाद जो है कैप थोड़ा ऊपर कर देते हैं। ऊपर करने के बाद हम चालू करके देखते हैं। देखिए दोस्तों कितना अच्छा चल रहा है इसका। दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी दबाएं और कमेंट करना न भूलें। नमस्कार।